नमस्कार, Sarkariyojana में आप सभी को स्वागत है। जो भी छात्र एवं छात्राओं ने Matric Inter 2021 में पास कर चुके हैं, उन तमाम सभी छात्र एवं छात्राओं के लिए पचास पचास हज़ार की स्कॉलरशिप के लिए Online आवेदन जो है शुरू कर दिया गया है। तो इसमें जो है आसानी से आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब जो है इसमें पचास हज़ार रुपये जो है आप लोग को यहाँ पर एक बार में यहाँ पर नहीं दिए जाएंगे। आप लोगों की दस दस हज़ार रुपये की सलीना करके आप लोग की पाँच वर्ष तक जो है मिलेंगे, जिसका जो यहाँ पर Online आवेदन शुरू कर दिया गया है। अब इसमें कौन कौन से छात्र एवं छात्राओं ने जो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति यानी कि स्कॉलरशिप लेने के लिए अवेलेबल है, कौन कौन से छात्र आवेदन कर सकते हैं, कौन कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट लगेगा, कहाँ से और कैसे जो है यहाँ पर आवेदन करना है, किस प्रकार से, सारी जानकारी जो है इस वीडियो में आप लोग की स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। इससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों तक पहुँच सके। और अभी तक आप लोग Sarkariyojana से नहीं जुड़े हैं तो आप लोग फटाफट से जुड़ जाइए। नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उस पर आप क्लिक कर दीजिए और बगल में बेल घंटी आ जाएगा, उसको आप ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जैसे सरकार की तरफ से कोई भी योजना की घोषणा करे सबसे पहले आपके पास पहुंचती रहे, आप लोग जान सके एवं Sarkariyojana का लाभ उठा सके। तो वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर नोटिफिकेशन को यहाँ पर जारी किया गया है। नोटिफिकेशन के माध्यम से आप लोग की बता देता हूँ कि यहाँ पर कौन-कौन से छात्र जो है यहाँ पर एलिजिबल है यहाँ पर Online आवेदन करने के लिए। उनका
Filo Tutor एप्लीकेशन भारत का सबसे सुविधाजनक एप्लीकेशन। आप केवल चार घंटे खर्च करके बीस हजार रुपये प्रति माह कमा सकते हैं। किसी को भी कहीं से भी कभी भी बिना परेशानी के पढ़ाए आप केवल उन विषयों को पढ़ा सकते हैं जिन्हें आप पसंद करते हैं। अगर आप एक या दो विषयों में अच्छे हैं तो फिलो से जुड़ सकते हैं और जितना चाहे उतना कमा सकते हैं। आप प्ले स्टोर पर जाकर Filo Tutor एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, फिर अपना मोबाइल नंबर डालिए, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को भरिए, फिर आप अपने name, profile photo, PAN detail और टीचिंग टॉपिक को अच्छे तरीके से पढ़िए। आप रोजाना चार घंटे खर्च करके बीस हज़ार रुपये कमा सकते हैं। तो आज Filo Tutor एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
बारहवीं में है अस्सी फीसदी अंक और पारिवारिक आय छः लाख से कम तो पाँच वर्ष तक मिलेगी स्कॉलरशिप। यानी कि यहाँ पर जो है साफ साफ जो यहाँ पर नोटिफिकेशन जो यहाँ पर जारी कर दिया गया है। आप देखिए यहाँ पर जो शिक्षा मंत्रालय के यानी कि जो यहाँ पर शिक्षा मंत्रालय की जो यहाँ पर W W W dot scholarship dot G O V dot in पर पाएंगे Online आवेदन। आप लोग की ये भी मैं आप लोग को Online आवेदन करके मैं जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले जो यहाँ पर जो भी यहाँ पर क्राइटेरिया एवं क्राइटेरिया जो यहाँ पर जारी किया गया है, ये जो है आप लोग को जान लेना काफ़ी बेहद ज़रूरी है। तो अगर आपके या आपके परिवार में किसी को बारहवीं में अस्सी फीसदी या उससे अधिक अंक है और सालाना आय छः लाख रुपए से कम है तो आप central sector scheme of scholarship के पात्रता रखते हैं। यानी कि ये जो है यहाँ पर central sector scheme of scholarship जो है यहाँ पर है, यही जो यहाँ पर ये योजना है, इसका जो है आप लोग पात्रता जो है इस, इसमें जो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर अस्सी फीसदी से अस्सी परसेंट से आप लोगों को ज़्यादा यहाँ पर मार्क्स आया है। शिक्षा मंत्रालय की ओर से स्कॉलरशिप के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसके लिए अभ्यर्थी को W W W dot Scholarship dot G O V dot in पर आवेदन करना होगा। एम एच आर डी की ओर से मेधावी स्टूडेंट को पढ़ाई में आर्थिक सहायता देने के लिए इस स्कॉलरशिप की शुरुआत जो यहाँ पर की गई है। मंत्रालय ने एक वर्ष में बिरासी हज़ार स्टूडेंट को यहाँ पर स्कॉलरशिप देने का यहाँ पर लक्ष्य है। इसमें जो है इकतालीस हज़ार जो यहाँ पर यहाँ पर छात्र और इकतालीस हज़ार छात्रा, यानी कि इकतालीस हज़ार लड़का एवं इकतालीस हज़ार लड़की दोनों को यहाँ पर दिए जाएंगे, यानी कि इसमें शामिल होगी। इसके लिए उनकी उम्र जो है कम से कम यहाँ पर 18 से 25 वर्ष के बीच होनी चाहिए एवं अन्य किसी स्कॉलरशिप का लाभुक नहीं होने वाले अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तीन वर्षीय कोर्स में नामांकन पर उन्हें दस हज़ार रुपये सालाना मिलेंगे, यानी कि तीन वर्ष की अगर आप लोग की कोर्स हज़ार की यहाँ पर सालाना जो यहाँ पर दिए जाएंगे। वही यहाँ पर बताया गया है चौथे और पाँचवें कोर्स में यहाँ पर आप लोगों की बीस हज़ार रुपये का सालाना मिलेंगे। कौन सा? तो यहाँ पर चौथे एवं पाँचवें आवेदन का सत्यापन संस्थान और राज्य के बोर्ड से कराया जाएगा, यानी कि जो भी आप लोग बोर्ड से पास किए होंगे वही बोर्ड से जो यहाँ पर सत्यापन कराया जाएगा राज्य के बोर्ड से।
वर्ष
उसके बाद जो यहाँ पर डॉक्टर नवीन कुमार ने बताया कि स्टूडेंट के पास स्कॉलरशिप पाने के लिए यहाँ पर काफ़ी बेहतर जो यहाँ पर मौका जो है यहाँ पर दिया गया है, तो आप लोग आसानी से यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो आप लोगों की क्या यहाँ पर अस्सी परसेंट जो आप लोग की मार्क्स जो आप लोग प्राप्त किए हैं और यहाँ पर आप लोगों की उम्र जो यहाँ पर अठारह से पच्चीस वर्ष के बीच में है, तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल है, आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब आवेदन कहाँ से कैसे करना है ये भी मैं आप लोग की बता देता हूँ। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में कोई सा ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। आपको क्या करना है, यहाँ पर Sarkari Center इस प्रकार से लेकर आप लोग की सर्च कर देना है। अब जैसे सर्च करेंगे यहाँ पर आप लोग को नंबर वन पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा Sarkari Center, इस पर जो आप लोग की क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन कर देना है और यहाँ पर नीचे जो आप लोग को देखने को मिल जाएगा यहाँ पर NSP, यहाँ पर इस पर जो आप लोग को क्लिक कर देना है। ये जो है कुछ दिन पहले जो यहाँ पर पोस्ट किया गया है, आ यहाँ पर वही जो मैं आप लोग की वेबसाइट बताया हूँ W W W dot scholarship dot G O V dot in, यहाँ पर आप लोग को वो वेबसाइट जो यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट लगेगा, सारा जानकारी जो यहाँ पर दी गई है। आप लोग की क्या करना है, ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप लोग को क्लिक here पर क्लिक करना है। अब जैसे इस पर आप लोग क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर जो है वेबसाइट ओपन हो गया scholarships dot G O V dot in. आप लोग को यहाँ पर इस आवेदन कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को सारा बॉक्स को यहाँ पर टिक करके आप लोग को कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। अगर आप ऑफिशियल साइट पर जाना चाहते हैं तो आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर जो है आप लोग Oficial Website पर जा सकते हैं। इस पर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, अगर आप लोग की ऑनलाइन अप्लाई करना है तो यहाँ पर ऑनलाइन वीडियो लिंक दिया गया है, आप लोग इस पर क्लिक करके मैं कुछ दिन पहले यहाँ पर चौदह मिनट का वीडियो बना दिया हूँ, आप लोग उस वीडियो को देखकर आसानी से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि एक ही वीडियो बार बार बनाना संभव नहीं है। तो आप लोग इस पर क्लिक करके आप लोग आसानी से देख सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से जो आप लोग को पेज ओपन होगा, जैसे मैं यहाँ पर देख सकते हैं, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप जो है बताया गया है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वंदे मातरम।